नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। हमारे जो दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर हैं, वो दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, वो दुनिया के सब कुछ हैं, क्योंकि उनके पास बहुत सारा पैसा है। और अगर पैसा है तो वो आए हुए हैं भारत, और भारत आते हैं तो सबसे पहले मिलते हैं आरबीआई के Governor से। हिंदुस्तान के हर अखबार में उनका इंटरव्यू सेट होता है। टाइम्स ऑफ India को इंटरव्यू में वो जो कहते हैं वो हेडलाइन में पढ़ के सुना रहा हूँ। Aadhaar UPI can have global impact. ये भाई साहब जो हैं, इनका नाम है बिल गेट्स, और बिल गेट्स के बारे में हम सब बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। उनकी अच्छाइयों के बारे में भी जानते हैं और उनकी बुराइयों पर मेरा एक वीडियो पड़ा हुआ है जिसमें मैं साझा कर दूंगा, लिंक डाल दूंगा नीचे। बहरहाल, लेकिन बिल गेट्स जब आते हैं और इस तरह की बातें करते हैं कि आधार, यूपीआई, और कभी बोलते हैं डिजिटल करेंसी, कभी बोलते हैं डिजिटाइजेशन, और आरबीआई के Governor से आके सीधे ऐसे मिलते हैं कि दोनों फूफा के लड़के हों और बचपन में खो गए हों। भाई, इस देश का आरबीआई का Governor इस देश के लोगों के लिए जवाबदेह है, इस देश के लोगों से मिलने के लिए बैठा हुआ है, या दुनिया में कोई भी आएगा और आसानी से मिलके चला जाएगा? आरबीआई के अंदर जब वो मिलते हैं तो ऐसे ही नहीं मिलते हैं। आरबीआई के अंदर बिल गेट्स का क्या दखल है, भारत की नीतियों में बिल गेट्स के दखल के कौन-कौन से आरोप लगते रहे हैं, और बिल गेट्स किस तरह भारत की नीतियों पर हावी है, इस पे हम बात करेंगे। थोड़े से पहलुओं को ही छुएंगे, बहुत ज़्यादा को नहीं छुएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा आपको पता है, इससे ज़्यादा पता है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अभी हाजिर होता हूं। अमेरिका से बिल गेट्स आए हुए हैं, और बिल गेट्स जब आते हैं अमेरिका से तो आकर सीधे हमारे आरबीआई के Governor से मिलते हैं। भैया, आपके अडानी जी या अंबानी साहब या कोई भी आपका उद्योगपति सीधे अमेरिकन फेड का जो चीफ है उससे मुलाकात कर सकता है क्या? तो फिर अमेरिका के इस एक आदमी को इतना एक्सेस क्यों है भारत में कि जिससे चाहे मिल सकता है, जहां चाहे जा सकता है? आप बताइए, वो आदमी भारत में घूमने आ रहा है और आते ही आरबीआई के Governor से मिलता है। आरबीआई के Governor की भूमिका, ये कोई कॉमर्स मिनिस्ट्री तो है नहीं, ये कोई एफडीआई की बात तो करनी नहीं है। अगर बिल गेट्स समाज सेवी हैं तो समाज कल्याण मंत्री से मिलने भैया समझ में आता है।
अगर वो नेताओं से मिलते हैं तब भी समझ में आता है, लेकिन अधिकारियों से मुलाकात करने का अधिकार किसी को कैसे हो सकता है? आरबीआई का पूरा का पूरा काम, शत प्रतिशत काम भारत के आर्थिक मामलों से जुड़ा हुआ है। उसको किसी भी मामले में उसकी नीति क्या हो, इस पे कोई कैसे इन्फ्लुएंस कर सकता है, इसको समझने की जरूरत है। और उसको इस इन्फ्लुएंस किया जा रहा है क्योंकि बिल गेट्स जाते हैं, मिलते हैं और कुछ शक्तिकांत दास जो आरबीआई के Governor हैं वो ट्वीट करते हैं कि बहुत सारे मसलों पर बिल गेट्स से बातचीत हुई। बिल गेट्स से बातचीत आरबीआई का Governor क्यों करेगा, यह अपने आप में सोचने की बात है। अगर आप इतिहास पे जाएं तो बिल गेट का दखल आरबीआई में नया नहीं है। कुछ लोग मानते हैं कि 2016 की नोटबंदी के पीछे भी बिल गेट का कहीं ना कहीं से एक इन्फ्लुएंस था। बिल गेट नचिकेत मोर हैं जो भारत में बिल और Melinda Gates Foundation के चीफ होते थे, वो 2016 में आरबीआई में कार्यरत थे और 2019 तक वो आरबीआई में Deputy Director भी बन गए थे। यानी बिल गेट का एक आदमी आरबीआई में अहम पद पर बैठा रहता है और वो निश्चित तौर पर आरबीआई की अलग-अलग तरह की गतिविधियों में हिस्सा लेता है, अपनी राय देता है और वो हमारे देश के जो हमारा Reserve Bank है उसकी नीतियों में दखल रखता है। भारत के आर्थिक फैसलों में विदेशी दखल क्यों होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। अगर आप इसमें थोड़ा और पीछे जाएं तो आपको पता चलेगा कि ये एक लंबे समय से अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे, कभी कहेंगे digital financial inclusion की बात करेंगे, कभी कोई बात करेंगे। जैसे आज टाइम्स ऑफ India को जब एक बिल गेट इंटरव्यू दे रहे हैं तो अपने इंटरव्यू में वो कह रहे हैं कि आधार और यूपीआई दुनिया के हिसाब से बड़े अच्छे कदम हैं। उनका जो शब्द है मैं पढ़ के सुना देता हूं। उनका शब्द है कि आधार एंड यूपीआई, हाँ माफ कीजिए, Aadhaar UPI can have global impact, इसका अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव पड़ेगा। कैसे पड़ेगा? क्योंकि बिल गेट जैसे लोग पूरी दुनिया में इस तरह की चीजों को लागू कराने में लगे हुए हैं। एक कोविड का टीका लगता है, उस टीके के साथ बहुत सारे टीके के विक्रेताओं के आर्थिक हित जुड़ जाते हैं, लेकिन उसके साथ ही उस टीके को लगाने के लिए पूरी दुनिया में एक सेंट्रलाइज डाटा कलेक्शन सेंटर बनाया जाता है। और जब आप टीका लगवाते हैं तो किस किस को लग गया, किस किस को नहीं लग गया, इसका एक डाटाबेस बनता है। जहाँ तक मुझे ठीक याद आ रहा है शायद वो कोविन था।
कोविन के जरिए बनाया गया था। दुनिया में एक जगह पर डाटाबेस रखा जाता है, पूरी दुनिया के लोगों का डाटा एक जगह क्यों, वो भी भारत के बाहर? आप कहते हो कि डाटा लोकलाइजेशन चाहिए, फेसबुक को, गूगल को, व्हाट्सएप को, इंस्टाग्राम को, सबको अपना डेटा भारत में ही रखना पड़ेगा। और भारत के लोगों का टीके का डाटा बाहर क्यों रहेगा, क्यों रहेगा? और वो किसका इन्फ्लुएंस है? जिस दिन से महामारी आई है उसके आने के पहले से, साल भर पहले से भविष्य की महामारी को लेकर एक बेहतरीन प्लानिंग तैयार करने में बिल गेट्स लगे हुए थे और ये रिकॉर्ड पे है, जिसमें वो कहते थे कि भविष्य, आज फिर कह रहे हैं, अब ये कह रहे हैं कि भविष्य की महामारी का पहले से ही पता लगा लेना पड़ेगा। देखने में लगता है कि बहुत मानवता के भविष्य की बात हो रही है, लेकिन दखल क्यों, इतना दखल क्यों? आप बताइए। बिल गेट के आने पर मैं ये आपको एक ब्लॉग के बारे में बताता हूं जिसमें लिखा गया है, ये अंतर्राष्ट्रीय ब्लॉग है। जब नोटबंदी में दखल की बात आती है तो कोई नई बात नहीं है, क्योंकि भारत में नोटबंदी का जो हाल है उसका अंदाज़ा इससे लगा लीजिए कि छह, 2016 में नोटबंदी होती है, 2012 में बिल गेट्स बाकायदा cashless society की बात करते हैं और इसके साथ-साथ वो एक बेटर देन कैश अलायंस बनाते हैं, कैश से बेहतर एक गठबंधन। अब मैं आपको बताऊं, आप मेरे वैसे वीडियो देखते हैं, आपको सारा का सारा पता है, लेकिन एक बात बताइए कि ये जो डिजिटल होते हैं आप, जैसे ही आप सर्वर में आपका डेटा जाता है, आपका पैसा जाता है, आपसे जुड़ी हुई जानकारियां जानती हैं, चाहे वो आधार हो, यूपीआई। आप जानते हैं आधार को लेकर सुप्रीम कोर्ट का फैसला लेने के बाद भी इस देश की सरकारें पूरी ताकत से आधार को लागू करने पर लगी हुई हैं। ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि जिस काम से सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया उस काम को आप तरह-तरह से घुमा फिरा के कर रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं। मैं उत्तर प्रदेश के नगर निकाय चुनाव में वोट नहीं डाल सकता हूं, मैं मध्य प्रदेश के नगर निगम चुनाव, नगर निकाय चुनाव में वोट नहीं डाल सकता हूं, क्योंकि मेरे ऊपर यह दबाव बनाया जा रहा था कि मैं अपना आधार अटैच करूं, मैंने मना कर दिया। ये लोग जो है ना, एक बार एक जगह एक चीज के साथ में आपकी सारी चीजों को जोड़कर आपकी पूरी की पूरी हैसियत और आपके वजूद को एक कंप्यूटर के क्लिक पे रखना चाहते हैं। कैश, मैंने आपको याद होगा डिजिटल करेंसी की बात आई थी, जब ई रूपी की बात आई थी, तब मैंने हर केसेस में आपको बार-बार आगाह किया था कि ये जो कागज़ का कैश है यही मेरी आज़ादी है। जिस दिन ये कागज़ का कैश नहीं होगा मेरे पास में, मेरे पास कुछ नहीं होगा, क्योंकि मैं जहां भी जाऊंगा, जो भी खरीदूंगा, जैसे भी खरीदूंगा, जिस चीज से खरीदूंगा, मुझे ट्रैक किया जा रहा होगा।
यानी मैं स्टेट के किसी भी गलत और अच्छे काम को लेकर कोई टिप्पणी भी नहीं कर पाऊंगा। अगर मुझे राज्य की कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती है, अगर मैं कोई आंदोलन चलाता हूं, कोई विरोध करता हूं, कोई प्रदर्शन करता हूं, जैसे किसान आंदोलन हुआ था, जैसे शाहीन बाग का आंदोलन हुआ था, जैसे अन्ना आंदोलन हुआ था, किसी भी आंदोलन को जोड़ लीजिए तो स्टेट के लिए बहुत आसान होगा मुझे टैग करना और ट्रेस करना। जगह जगह एआई कैमरे लगे हुए हैं। मैंने आपको बताया था कि किस तरह के कैमरे लगाए गए हैं, किस तरह से हमारा सारा रिकॉर्ड ट्रैक किया जा रहा है। मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया था कि आपके बारे में 10 सेकंड के अंदर एक इंफॉर्मेशन निकाली जा सकती है, आप कहाँ जा रहे हैं, 3 सेकंड में अलर्ट आता है और उस इलाके में पुलिस को पता लग जाता है कि ये पर्टिकुलर आदमी इस इलाके से निकल रहा है। याद रखिए, अपराधियों से सत्ता और तंत्र को कोई खतरा नहीं होता और वो जो व्यवस्था बनाते हैं वो अपराधियों के खिलाफ नहीं बनाते हैं। वो व्यवस्था जो बनाते हैं वो उनके खिलाफ बनाते हैं जो व्यवस्था के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। और ये एक जगह का, एक देश का नहीं किस्सा, ये सारी दुनिया का किस्सा है। तो अगर आपको लग रहा है कि ये सिक्योरिटी के लिए हो रहा है, तो इस देश में मुंद्रा, मुंद्रा जो, अ, अडानी जी का पोर्ट है, उस पर जितनी ड्रग्स एक साथ आई थी वो इस देश में आती ना होती। मैं ये नहीं कह रहा हूं उसमें अडानी जी का दोष है, लेकिन इतनी ड्रग इस देश में बिक रही है और सारे सरकार के कानून व्यवस्था के प्रावधान होने के बावजूद बिक रही है। इतनी बड़ी मात्रा में इस, इस देश में ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन है, उसका एक नेटवर्क है, वो देश के अलग-अलग शहरों में जाती है, बिकती है, लोग खरीदते हैं, पीते हैं। एक नेटवर्क बना हुआ है इतना बड़ा। ये नेटवर्क आपको लगता है कि सरकार खत्म करना चाहती है और चाहती है तो खत्म क्यों नहीं हुआ? इससे पता चलता है कि जो हमारी इंडिविजुअल फ्रीडम है ना, वो खतरे में है। अब आप कहेंगे कि साहब आप बड़ी बड़ी सोचते हैं, इतनी सारी सरकारों को काबू करना आसान है क्या? बहुत जेन्युइन सवाल है। उस जेन्युइन सवाल का एक जेन्युइन उत्तर मैं आपको देता हूं। मेरे पास ये कुछ डाटा है, ये डाटा कुछ कहता है। 2008 के बाद से इस दुनिया के हर हर देश को, हर नागरिक को धीरे धीरे मुट्ठी में कर लिया गया। कैसे किया गया? ब्याज बहुत सस्ता कर दिया गया, करीब करीब ब्याज शून्य कर दिया गया। दुनिया के सारे देश अंधाधुंध कर्जा लेते चले जाते हैं और बहुत सारा ब्याज के बगैर पैसा मिल रहा है और ले रहे हैं। वर्ल्ड बैंक कह रहा है आपको अपने इलाके में ये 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 डेवलपमेंट करो, हमसे कर्जा ले लो। मोदी जी आप टीका लगाओ और पैसे ले लो, ले लिया।
इसी तरह से तरह तरह का सालों से कर्जा चलता आ रहा है। भारत पे कितना कर्जा है, कितना बढ़ गया है, हाल के सालों में कितना बढ़ा है, इस पर वीडियो अलग से है मेरा। और ये सब होता है और जब बाद में पता चलता है कि एक स्थिति यह आती है कि बैंकों के लिए कर्जा मुश्किल होता जाता है, इमर्जिंग इकोनॉमिक्स के लिए कर्जा मुश्किल होता जाता है और एक के बाद एक दिवालिया होना शुरू कर देते हैं लोग। श्रीलंका तो किस्सा कहानी बन गया, पाकिस्तान की तकलीफ तो हमें बगल में है इसलिए दिखती है। लेबनान, सूरीनाम और जाम्बिया पिछले साल दिवालिया घोषित हो चुके हैं। पाकिस्तान, अर्जेंटीना, घाना, इजिप्ट और अल सल्वाडोर इस साल के अंत तक बैंक्रप्सी में चले जाएंगे। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है कि बड़ी संख्या में दुनिया के ज़्यादातर देश, विकासशील देश दिवालिया होने के कगार पर हैं और जो ब्याज बढ़ रहा है वो विकासशील देशों को तबाही के नज़दीक ले जा रहा है। ब्याज कैसे बढ़ रहा है? एक जगह पर बैठकर एक आदमी ब्याज बढ़ा रहा है। अमेरिकन फेड ब्याज बढ़ाता है, बहाना बनता है अमेरिका में महंगाई का, महंगाई को कम करने के लिए हम ब्याज बढ़ा रहे हैं। जैसे ही वो ब्याज बढ़ाता है, पूरी दुनिया के आरबीआई, फेडरल बैंक उसके पीछे पीछे उस कमांड को फॉलो करते हुए ब्याज बढ़ाते हैं। ब्याज बढ़ा दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है, बार बार ब्याज बढ़ रहा है। अमेरिका में महंगाई की अगर इतनी चिंता है तो आप जो जाकर महंगा महंगा तेल बेच रहे हो यूरोप में, बाबा मोल आसमान से भी ऊंचे दाम पर बेच रहे हो और उसके जरिए अमेरिका में जो बहुत सारा पैसा ला रहे हो, उस धन की सप्लाई को कंट्रोल नहीं करोगे तो महंगाई कैसे कंट्रोल होगी? लेकिन आपका मकसद अमेरिका में महंगाई कंट्रोल करना नहीं है, आपका मकसद है ब्याज बढ़ाना। जैसे जैसे ब्याज बढ़ता जाएगा, ये जो देश हैं कर्ज में डूबे हुए, ये घुटते जाएंगे, इनके यहाँ पे जनता के बीच में अनरेस्ट होगा, जनता नाराज होगी। श्रीलंका के राष्ट्रपति का जो हुआ था आपको याद है। ये ना हो इसलिए ताता थैया डांस करते हैं राष्ट्राध्यक्ष इन ताकतों के सामने। मैं आपको कुछ आंकड़े और देखता हूं कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं उनकी जो सा, साढ़े सात खरब जो है 2022 में उनके ऊपर साढ़े सात खरब की बाहरी कर्जा था।
और जो आगे जाकर विकासशील देखों, देशों का 2021 में कुल कर्ज 11.1 खरब डॉलर तक पहुंच गया है। 2020 की वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट बताती है कि करीब 20 निवेशक ऐसे मिले हैं जो प्राइवेट थे और जिन्होंने देशों के ऊपर, ये औसतन 20 हैं जिन्होंने देशों को कर्ज दिया हुआ है। बुतरस घाली पिछली बार बोल के गए थे कि दुनिया में जो विकासशील देश हैं वो तबाही के कगार पर खड़े हैं। इस सारे डाटा को अगर आप देखें, भारत दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है और आबादी में दूसरा। भारत को ठिकाने लगाना आसान नहीं है, लेकिन भारत की व्यवस्था बदलती आप देख रहे हैं। भारत में नीतियां किस तरह से बाहर के इन्फ्लुएंस करने की लोग कोशिश करते हैं, ये आप देख रहे हैं। जॉर्ज सोरोस का बयान आया था, आपने बाहरी दखल माना क्योंकि उसने मोदी जी के खिलाफ बयान दिया। बिल गेट्स आता है, वो सरकार की तारीफ करता है, मोदी जी की तारीफ करता है और अपना एजेंडा लागू करता है, तो उसको आप विदेशी एजेंडा नहीं मानते हैं, उसका विरोध नहीं होता है। कोरोना में किस तरह से कमाई की है, बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ। बिल गेट्स का किस तरह से पूरा नेटवर्क था, कितना रुपया उसने टीकों से कमाया, किस तरह से इनडायरेक्ट तरीके से टीका कमाया, ये सारी चीज़ें हम सबको पता है। और अब जो असल समझने वाली बात है वो ये है कि एक आदमी का, उद्योगपति का भारत में आना और घूम के चला जाना ये नहीं है, ये मामला दूसरा है। वो उद्योगपति आता है, देश भर के अखबार उसका इंटरव्यू करते हैं, बड़े-बड़े इंटरव्यू उसके छपते हैं, आरबीआई के Governor से मिलता है, कभी वो प्रधानमंत्री से मिलता है। यार हम आज़ाद देश हैं और गुलाम भी हैं तो किसके हैं यार, सोचिएगा ज़रूर। मैंने आपको क्या-क्या बताया आपके वीडियो में, समराइज़ करता हूँ आज के वीडियो में। मैंने आपको बताया कि बिल गेट्स नोटबंदी के पहले से पूरी दुनिया में कैशलेस economy को सेल कर रहा है और कैशलेस economy लागू करने के लिए लॉबिंग कर रहा है। वो आदमी लॉबिंग करता है, वो आदमी तरह-तरह से जाके पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करता है, पूरी दुनिया में सरकारों की नीतियों पे असर डालता है, इसमें कुछ छिपाने का नहीं। चार साल बाद नोटबंदी होती है, इसमें भी कुछ छिपा नहीं है। आरबीआई में बिल गेट्स के लोग बैठे होते हैं, ये रिकॉर्ड पे है। और दुनिया भर के देशों को किस तरह से कर्ज के जाल में फंसा लिया गया, जिसके कारण 50 से ज़्यादा देश दिवालिया होने के कगार पर खड़े हुए हैं। ये दुनिया में पूंजीवाद का एक घृणित चेहरा है। कैपिटलिज्म ने 2008 की मंदी के बाद सस्ते ब्याज इसलिए किया क्योंकि बड़े-बड़े जो कॉरपोरेट थे उनको धंधा करना था और लोगों के पास पैसे होने चाहिए थे। धंधा करके पैसा अगर लेके जाना है भारत में तो भारत में पैसे की गंगा बहा दो। पैसे की गंगा इसलिए बहेगी क्योंकि अगर आप ब्याज कम कर दोगे, लोन के खजाने खोल दो, लोग लोन लेते जाएंगे, पैसों की गंगा बहेगी, वो कारोबार कर करके पैसा यहाँ से ले जाएंगे, यहाँ क्या पूरी दुनिया के देशों से ले जाएंगे। और अब भर लिया है पैसा तो अब तड़पा रहे हैं कर्जदारों को। उम्मीद करता हूँ ये पूरा नेटवर्क एक हद तक आपको समझने में मदद मिली होगी। ये बहुत विशद और व्यापक सब्जेक्ट है, इस पे जितना इतना कंटेंट बन चुका उतना बनता चला जा रहा है। आगे जा जाने वाले समय में क्या होने वाला है, 2030 में क्या होने वाला है, 40 में क्या होने वाला है, 50 में क्या होने वाला है, सब कंटेंट बना हुआ है। बहरहाल ये विजिट जब होती है और बेहद आपत्तिजनक तरीके से एक आदमी आरबीआई के Governor से मिलता है और उसके बाद पॉलिसीज के साथ, वो कौन है भाई जिससे तुम पॉलिसीज पे चर्चा करोगे? मैं आ जाऊं कल, मुझसे पॉलिसीज पे बात करेंगे शक्तिकांत दास? इस देश में इतने सारे विद्वान बैठे, अमर सिंह से तो कभी आपने पॉलिसीज पे बुला के बातचीत नहीं की, बिल गेट्स से क्यों करते हैं? कभी वो दुनिया का सबसे बड़ा चिकित्सा विशेषज्ञ हो जाता है, वो बयान देता रहता है ऐसा करना चाहिए, एक टीके का वैसा करना चाहिए, पूरी दुनिया फॉलो करती है। डब्ल्यू एच ओ से ज़्यादा लोग उसको फॉलो करते हैं। अब ये अर्थशास्त्र पे ज्ञान देता है, दो हज़ार ग्यारह बारह का तो हम बता रहे हैं आपको नोटबंदी से जुड़ा हुआ, और पता नहीं कितनी बार दे चुका है। हम लोग श्रद्धा से हाथ में पंजीरी पकड़ के बैठे रहते हैं, सरकार है या गद्दार है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।